चलिए आप सभी का स्वागत है इस lecture सीरीज़ में। देखिए कल हमने जाना था कुछ परिभाषाओं के बारे में, कल आपको मैंने पढ़ाया था, ठीक है। तो आज कंटिन्यू करते हैं और आज हम देखते हैं कि ripple factor क्या होता है। सबसे पहले मैं ripple factor ही आपको समझाता हूँ, ठीक है। देखिए ripple factor समझने के लिए आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ। एग्जाम्पल की सहायता से आप समझ सको, मैं कोशिश करूँगा कि आप अच्छी तरह से ripple factor को समझ जाएं, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई अल्टरनेटर है, ये कोई अल्टरनेटर मान लीजिए हम जब डिज़ाइन करते हैं, ठीक है, तो इस अल्टरनेटर के द्वारा जो वोल्टेज उत्पन्न होता है 220 वोल्ट आरएमएस जो उत्पन्न होता है, तो यह जो है इस अल्टरनेटर की वाइंडिंग पर डिपेंड करता है, है ना। अल्टरनेटर की वाइंडिंग जो इसमें वाइंडिंग की गई है आर्मेचर की, वह वाइंडिंग जो है वह अगर पूर्ण रूप से सही तरह से की गई है तो जो अल्टरनेटर का जो अल्टरनेटर की आउटपुट होती है वह किस तरह की होती है, वह प्योर साइन वेव होती है। लेकिन यदि मान लीजिए यदि ऐसा हो जाए कि यदि अल्टरनेटर की वाइंडिंग ठीक नहीं की गई है, है ना, अल्टरनेटर की यदि वाइंडिंग ठीक तरह से नहीं की गई है तो ज़रूरी नहीं है कि ये साइन वेव ही जो है आउटपुट में हमें मिले। ये साइन वेव क्या होगा, डिस्टॉर्टेड हो जाएगा, है ना। इस साइन वेव का मान जो है हो सकता है यहाँ से स्टार्ट हो, है ना, और इसके बाद ये अगली बार फिर यहाँ से डायरेक्ट ऐसा स्टार्ट होने लगे। यहाँ जो ये जो नेगेटिव मान है, मान लीजिए माइनस जो एटीन वोल्ट है, है ना, तो ये माइनस एटीन वोल्ट पर यहाँ आने के बाद जो ये है जो वोल्टेज है इस अल्टरनेटर का फिर से बढ़ने लग जाए, है ना। तो इस तरह से ये किस पे डिपेंड करता है, यह वाइंडिंग पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो चलिए ये इतना आपको समझ में आया कि ये जो अल्टरनेटर प्योर साइन वेव बनाता है, ये साइन वेव जो है वह हमारे वाइंडिंग पर डिपेंड करती है, अल्टरनेटर की वाइंडिंग पर डिपेंड करती है। ज़रूरी नहीं है कि सारे जो अल्टरनेटर हैं, है ना, ज़रूरी नहीं है कि अल्टरनेटर यदि आपने कोई डिज़ाइन किया है तो वो साइन वेव ही बनाए, वह डिपेंड करता है उसकी वाइंडिंग पर, ठीक है। लेकिन जनरली जो सिस्टम्स एसी पे काम करते हैं वो प्योर साइन वेव पर ही काम करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जब भी हम किसी प्रकार की जो स्टडी करते हैं इन्वर्टर सर्किट वगैरह की, तो उसमें प्योर साइन वेव बनाते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो आ, कुल मिलाकर के मेरा कहने का मतलब ये है कि जो एसी वेव होती है, तो ये जो आपको यहाँ पर साइन वेव दिख रही है, ये वाली, ये वाली जो साइन वेव, ये साइन वेव भी जो एसी कहलाएगी। इसके अलावा इसके अलावा ये जो वेव दिख रही है इस वेव को भी हम एसी ही कहेंगे, ठीक है, ये वेव भी एसी ही कहलाती है, ठीक है। तो ये दोनों एसी वेव्स हैं, एसी के भिन्न भिन्न अलग अलग प्रकार हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पर मैं आपको एक और सर्किट दिखाता हूँ, एक अन्य सर्किट दिखाता हूँ मैं आपको। हाँ देखिए, मान लीजिए हम लोग शुरुआती में क्या कर रहे हैं, हम लोग शुरुआत में एक ये अल्टरनेटर बना रहे हैं, ठीक है। आप समझिए कि ये एक अल्टरनेटर है और इस अल्टरनेटर से हमने एक रजिस्टिव सर्किट को लगा दिया है ना। यहाँ पर ये कोई लोड रेजिस्टेंस है, कुछ भी आप समझ लीजिए, कोई भी लोड हो सकता है, किसी प्रकार का ये लैंप हो सकता है, फैन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ये एक लोड हमने लगाया है, ठीक है। तो ये एक लोड हमने लगाया है। इस अल्टरनेटर को हम नाम दे देते हैं, इसे हम नाम दे देते हैं, मान लीजिए ए नाम दे देते हैं आप इसको, है ना, ठीक है। तो ये अल्टरनेटर ए जो है यह एक वेव जनरेट करेगा, है ना। और आ, आप उदाहरण के तौर पर समझ लीजिए कि ये अल्टरनेटर एक इस तरह का अल्टरनेटर है जिसकी वाइंडिंग ठीक तरह से नहीं की गई है, ठीक है। तो ये जब अल्टरनेटर को जैसे ही आप यहाँ पर इसके रोटर को, इसके आर्मेचर को मूव करना प्रारंभ करते हैं, तो इसके आर्मेचर को जैसे ही हम घुमाते हैं तो नॉर्मली जो वेव यहाँ जीरो से स्टार्ट होना चाहिए था, यहाँ जीरो पॉइंट से, तो ये वेव जो है अब जीरो पॉइंट से स्टार्ट ना हो करके मान लीजिए किसी अन्य बिंदु पर यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है। यहाँ से इसका पॉइंट स्टार्ट होना चालू होता है, ये यहाँ तक ऊपर बढ़ती है, बढ़ते बढ़ते यहाँ पर ये पॉजिटिव, ये जो मान है इसका अधिकतम मान ये पॉजिटिव हो जाती है। यहाँ पर जीरो होगी पहले, अभी नेगेटिव थी, नेगेटिव से घटते घटते ये जीरो पर हुई, जीरो के बाद ये पॉजिटिव में बढ़ना इसका मान चालू हो गया और ये कितना बढ़ा, ये बत्तीस वोल्ट तक की जो एसी थी, ये जो पीक मान है इसका बत्तीस वोल्ट है। अब बत्तीस वोल्ट पर जब ये पहुंचती है तो उसके बाद ये सप्लाई फिर से डाउन होना चालू हो जाती है, यहाँ पर जीरो पे पहुंचती है और जीरो पे पहुंचने के बाद वापस ये यहाँ पर नीचे जो है आना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये मान लीजिए यहाँ पर जो है ये 18 वोल्ट है नीचे, यहाँ 18 वोल्ट से इसमें ये वोल्टेज उत्पन्न करती है, प्लस 32 वोल्ट तक का वोल्टेज उत्पन्न करती है और फिर से इसी तरह से ये जो इसके साइकिल हैं ये इसी तरह से इस साइकिल को दोबारा से रिपीट करती है, ठीक है। तो ये इस तरह की एसी है, ये आपको समझ में आया। ये जो है, ये जो ये भी एक अल्टरनेटिंग करंट है। क्यों अल्टरनेटिंग है? क्योंकि देखिए इसमें पॉजिटिव साइकिल भी है और यहाँ पर ये जो नीचे जा रहा है तो इस समय पर ये नेगेटिव साइकिल भी है, यहाँ पर ये नेगेटिव साइकिल भी है। लेकिन देखिए इसमें ये प्योर साइन वेव नहीं है। साइन वेव से मतलब क्या होता है, साइन वेव जैसा मैंने सर्किट में आपको बना करके दिखाया था कि जब पूरी वेव जो है वो इस तरह से चलती है, उसमें इक्वल ये ऊपर वाला सर्किट जो अर्ध साइकिल भी होता है पूरा राउंड होता है और नीचे वाला अर्ध साइकिल भी पूरा राउंड होता है, तो इसको हम बोलते हैं साइन वेव, साइन वेव, ठीक है। तो जो भी हमारे सर्किट होते हैं घर के, जो घरेलू सर्किट होते हैं या मोटर्स होती हैं, ठीक है, कंप्यूटर, तो इनके लिए ये प्योर साइन वेव जो है होना ज़रूरी होता है, ठीक है। अगर यदि इस तरह की जो एसी मैंने आपको ऊपर दिखाई है, इस तरह की एसी का यूज़ हम घर के सर्किट में नहीं कर सकते। ये केवल मैं आपको एक समझाने के लिए बता रहा हूँ। जो ऊपर मैंने एक वेवफॉर्म बना करके दिखाई है इस अल्टरनेटर की, इस अल्टरनेटर की जो वेवफॉर्म बना करके दिखाई है, ये हम अभी केवल रिपल को समझने के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अब मैं साइन वेव को क्लियर कर देता हूँ यहाँ से। अब ये आपको एक समझ में आया इतना एग्जाम्पल कि यहाँ हमने एक सोर्स यूज़ किया हुआ है, है ना, ये एक सोर्स यूज़ किया हुआ है हमने, एक अल्टरनेटर लगाया हुआ है और इस अल्टरनेटर के कारण लोड में करंट फ्लो हो रही है, लेकिन ये करंट जो है ये साइन वेव नहीं है, यह केवल अल्टरनेटिंग वेव है, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि यदि मान लीजिए अब इस सर्किट में मैं यहाँ पर जो एसी सोर्स मैंने लगाया हुआ है, इस एसी सोर्स को यदि मैं निकाल दूँ, इस एसी सोर्स को मैं निकाल देता हूँ और इस एसी सोर्स की जगह पर मैं यहाँ पर एक डीसी सप्लाई लगा देता हूँ, एक डीसी बैटरी लगाता हूँ, ठीक है। इसमें एक डीसी बैटरी लगाऊंगा और वह डीसी बैटरी जो है, वह डीसी बैटरी 18 वोल्ट की हम यहाँ पर प्लस डीसी बैटरी लगा देते हैं, ठीक है। तो यह चीज़ें आप लोग ध्यान रखें, यह बात जो मैं आपको समझा रहा हूँ उसी तरह से आप समझते चलिए, आपको ये हंड्रेड परसेंट जो है समझ में आएगा, ठीक है। तो देखिए जब 18 वोल्ट के लिए जो इस सर्किट में जब हमने यहाँ पर जब 18 वोल्ट की बैटरी लगाई तो बैटरी से क्या होगा, यहाँ पर जो पॉजिटिव एक्सिस है ये वाली, ये पॉजिटिव है, यहाँ पर जितने भी वोल्टेज के मान होंगे ये पॉजिटिव में होंगे। तो यहाँ मान लीजिए ये आपका 18 वोल्ट यहाँ पर आता है। तो अब इसमें जो लाइन बनेगी ये हमेशा लाइन जो है सीधी बनेगी। क्यों बनेगी? क्योंकि इसमें जो सर्किट है इस सर्किट में धारा हमेशा एक ही दिशा में बहेगी और इसमें हमेशा 18 वोल्ट ही रहेगा, वोल्टेज का मान भी नहीं बदल रहा है। तो ये लाइन हमेशा पूरी सीधी बनेगी, ठीक है। तो ये बात आपको अभी इतनी समझ में आई। अब देखिए हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग यहाँ पर, अब ये जो पॉजिटिव साइकिल दिख रहा है आपको यहाँ पर, ये जो एक्सिस थी, मान लीजिए इसमें यहाँ प्लस फिफ्टी वोल्ट इस स्केल पर ये यहाँ वाले पॉइंट पर आता है, ठीक है।
मैं रंग कलर चेंज कर देता हूँ फिर बताता हूँ। ये जो लाइन है यहाँ पर ये 50 वोल्ट आता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। अब देखिए मैं आपको जो बताने वाला हूँ वह आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग ज़रूरी तो है नहीं कि केवल बैटरी ही यूज़ करें या केवल अल्टरनेटिंग का सोर्स ही यूज़ करें। यहाँ पर ऐसा भी तो कर सकते हैं कि एक यहाँ पर हम लोग एक अल्टरनेटर भी साथ में लगा सकते हैं, है ना। ऐसा कहीं लिखा तो है नहीं कि आप जो है केवल एक ही सोर्स का इस्तेमाल करना है, है ना। कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि आप दोनों सोर्स का एक साथ जो है जोड़ दें, बैटरी और जो एसी सोर्स हैं दोनों को हम जोड़ के देख लेते हैं कि क्या होता है इस सर्किट में, है ना। तो अब चलिए यहाँ पर हम दोनों चीज़ों को जोड़ देते हैं। यहाँ पर मैं एक एसी सोर्स भी जोड़ देता हूँ जो मैंने अभी आपको बताया था, जो एसी सोर्स अभी हमने देखा था। चलिए इस एसी सोर्स को हम, ये एसी सोर्स को हमने हमारे जो सर्किट अभी हमने बनाया है इसमें जोड़ देते हैं, है ना। इसमें ये एसी सोर्स को हमने जोड़ दिया, ठीक है। ये एक एसी सोर्स था, इसको इस लोड से जोड़ दिया। यहाँ पर बैटरी ऑलरेडी लगी हुई है और ये जो एसी सोर्स है, इस एसी सोर्स की कैरेक्टरिस्टिक मैं बता चुका हूँ कि ये जो एसी सोर्स है ये वाला जिसे ए नाम हमने दिया हुआ है, ये AC source pure sine wave नहीं है, इसकी वाइंडिंग गलत तरीके से की गई है, इसीलिए ये डिस्टोर्टेड एसी बनाता है, विकृत एसी जिसे हम कह सकते हैं, ये विकृत एसी बना रहा है, ठीक है। अभी ये विकृत एसी क्यों कहला रही है? क्योंकि देखिए इसमें पॉजिटिव साइकिल भी है और नेगेटिव साइकिल भी है, इसमें दोनों साइकिल्स हैं, ठीक है। तो यह बात आप लोग ध्यान रखें। अब देखिए क्या होता है, जब ये दोनों जुड़ जाएंगी तो ये ऊपर वाली वेव फॉर्म यहाँ पर देखिए इसमें क्या होता है सर्किट में ने, ये नेगेटिव 18 वोल्ट तक जाती है। ये जो अल्टरनेटिंग करेंट है, यह अल्टरनेटिंग करंट नेगेटिव 18 वोल्ट तक जाने की कोशिश करेगा। जब इसका नेगेटिव वोल्टेज होगा तो देखिए ये बैटरी क्या कर रही है, इसमें ऑलरेडी 18 वोल्ट तो हमेशा मेंटेन करके रख रही है, है ना। तो ये जो अल्टरनेटर है जब ये नेगेटिव में 18 माइनस जाने की कोशिश करेगा तो उस समय ये प्लस बैटरी का जो 18 वोल्ट यहाँ पर है ये इसको क्या करेगा, इसको जीरो कर देगा। तो अब देखिए दोनों वेवफॉर्म को हम जोड़ते हैं, इन दोनों वेवफॉर्म को जब जोड़ते हैं, ये ऊपर वाली ए वेवफॉर्म को और इस बैटरी बी, ये बैटरी बी की वेवफॉर्म को जब हम जोड़ते हैं तो चलिए देखते हैं कि अब हमें किस तरह का सर्किट प्राप्त होता है।
ठीक है, इसे अब हम लोग जोड़ेंगे। इन दोनों वेवफॉर्म को जब हम जोड़ कर देखते हैं तो जब हम दोनों वेवफॉर्म को जोड़ करके देखते हैं तो हमें पता चलता है कि देखिए ये जो AC current, AC volt source था, ये जब 18 वोल्ट जाने की कोशिश करेगा नेगेटिव में, तो उस समय ये नेगेटिव में 18 वोल्ट जाने की बजाय ये बैटरी के वोल्टेज को केवल रिड्यूस कर पाएगा, है ना, क्योंकि बैटरी का वोल्टेज प्लस 18 वोल्ट है। तो इस वोल्टेज को ये नेगेटिव में 18 जाने की बजाय ये कहाँ पर पहुँचा पाएगा, केवल 0 वोल्ट तक ही पहुँचा पाएगा। और अब जैसे ही ये 0 वोल्ट यहाँ पर नेगेटिव में ये 18 वोल्ट प्राप्त करता है, इसे हम लोग यहाँ से समझ सकते हैं, जैसे ही ये यहाँ पर 18 वोल्ट प्राप्त करता है नेगेटिव में, या ये इस पॉइंट से आप स्टार्ट कीजिए, ये नेगेटिव पॉइंट आ गया वो तो उसके बाद करेंट फिर से बढ़ने लगता है। तो क्या होगा कि करेंट जो है यहाँ से बढ़ते जाएगा, है ना। वो देखिए यहाँ पर ये बैटरी का वोल्टेज ऑलरेडी 18 वोल्ट है, है ना। इसके अलावा ये 32 वोल्ट जो है वो करंट, ये जो अल्टरनेटिंग करंट सोर्स है ये भी बना रहा है, है ना। तो जब पॉजिटिव साइकिल आएगा तो पॉजिटिव साइकिल में क्या होगा, देखिए यहाँ पर 18 वोल्ट भी पॉजिटिव हैं और 32 वोल्ट भी ये जो अल्टरनेटर है ये बना रहा है, तो टोटल वोल्टेज कितना होगा, टोटल वोल्टेज जो है 50 वोल्ट तक हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से ये जो सर्किट है, अब देखिए अब इस सर्किट में क्या होगा, यहाँ पर इस तरह की पल्स बनेगी, है ना, इस तरह की पल्स बन जाएगी। अब इसमें इसमें जीरो कभी भी नहीं आ पाएगा। क्यों नहीं आ पाएगा, क्योंकि जब बैटरी जो है, जब अल्टरनेटिंग करंट माइनस एटीन वोल्ट बनाएगा तो उस समय इसमें बैटरी के अठारह वोल्ट जुड़ जाएंगे, तो कुल वोल्टेज हमारे पास जीरो वोल्ट ही बचेंगे, है ना। तो इस तरह से ये जो सर्किट है इसमें कभी भी रिवर्स करंट नहीं बहेगी, इसमें करंट हमेशा एक ही डायरेक्शन में बहेगी। लेकिन चूंकि इसमें अल्टरनेटिंग सोर्स भी लगा हुआ है तो इसीलिए इसमें जो करंट है वह एक स्थिर मान की ना हो करके वह इस तरह से परिवर्तित होगी। तो इसमें देखिए आप कितनी सोर्स लगे हुए हैं, इसमें बैटरी सोर्स भी लगा हुआ है, मतलब ये जो वेव है यहाँ पर आपको वेव शेप दिख रहा है ये, लेकिन एक्चुअल में तो हम जानते हैं कि इस सर्किट में बैटरी भी लगी हुई है और बैटरी कितना करंट फ्लो कर रही है, बैटरी जो है वह 18 वोल्ट पर सप्लाई दे रही है, यहाँ से 18 वोल्ट जो है बैटरी से हमें मिल रहा है, है ना। ये चीज़ आपको मैंने दिखाई अभी यहाँ पर कि 18 वोल्ट तो हमारे पास ऑलरेडी लगा हुआ है। तो ये जो 18 वोल्ट है ये क्या है, ये 18 वोल्ट जो है यह शुद्ध डीसी है, है ना। और इसके साथ में यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है, इसके साथ यहाँ पर एक एसी सप्लाई जुड़ी हुई है, और वो एसी सप्लाई कितने वोल्ट जन जो है उसके यहाँ पर वो कितने वोल्टेज के बीच में काम कर रही है, माइनस एटीन वोल्ट से लेकर के प्लस बत्तीस वोल्ट के बीच में वह एसी बना रही है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि ये जो ये जो नीचे वाली, अब आपको इन दोनों का सम्मिलित इफेक्ट जो होता है, है ना, ये जो ऊपर वाली जो आपको डीसी दिख रही है, है ना, इस डीसी को हम क्या कहते हैं, पल्सेटिंग डीसी, इसको हम कहते हैं पल्सेटिंग डीसी, पल्सेटिंग डीसी। तो पल्सेटिंग डीसी में आपको समझ में आया, इसको हम पल्सेटिंग डीसी इसलिए कहते हैं क्योंकि ये देखिए इस तरह की डीसी है, मतलब इसमें एसी मिश्रित है, इसमें एसी मिश्रित है, इसीलिए हम इसको पल्सेटिंग डीसी बोलते हैं क्योंकि ये पल्स की तरह है, ये बदल रहा है। साथ ही साथ इसे हम एसी क्यों नहीं कहते, क्योंकि इसमें यहाँ नीचे नेगेटिव में कोई भी वैल्यू नहीं है, है ना, नेगेटिव में कोई भी मान यहाँ पर हमें नहीं मिल रहा, इसीलिए हम इसे एसी नहीं कह सकते। इसे हम लोग क्या कहते हैं, पल्सेटिंग डीसी कहते हैं। और पल्सेटिंग डीसी में जो है एसी भी होती है, ठीक है। तो ये अभी मैंने आपको एग्जाम्पल के द्वारा समझाया है ना, क्योंकि हमारा जो रेक्टिफायर circuit है, रेक्टिफायर circuit में आपने देखा था कि रेक्टिफायर circuit में इस तरह की वेव बन रही थी, तो मैं आपको बता रहा था कि ये जो वेव है इसमें एसी भी है, है ना, और डीसी भी है। तो वो अब ये आपको ये बात क्लियर समझ में आ गई होगी कि ऐसा हम क्यों कह रहे थे कि इस तरह की जो पल्सेटिंग डीसी होती है, पल्सेटिंग डीसी में एक एसी कंपोनेंट भी होता है, ठीक है। जिस तरह से यहाँ मैंने आपको उदाहरण दे करके बताया और दिखाया कि किस तरह से इसमें एसी और डीसी दोनों कंपोनेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोग याद रखेंगे कि जो पल्सेटिंग डीसी होती है उसमें डीसी तो होता ही है, साथ ही साथ उसमें एसी भी होती है, ठीक है। तो देखिए किसी सोर्स के लिए अब हम अब मैं आपको एक मेन परिभाषा बताता हूँ। अब मैं ripple की परिभाषा बताता हूँ कि ripple क्या होते हैं, ठीक है। अब आप ripple समझ सकते हैं और ripple factor को भी आसानी से समझ सकते हैं। जो मेन जो कॉन्सेप्ट थे वो आपका थोड़ा क्लियर कराना ज़रूरी था, तो अब आप जो है दोनों चीज़ों को, दोनों परिभाषाओं को समझने में सक्षम हो जाएंगे, ठीक है। आप यहाँ पर ripple और ripple factor दोनों को समझ सकते हैं। देखिए अभी हमने अभी हमने जाना कि किसी सोर्स में, किसी डीसी सोर्स में या पल्सेटिंग डीसी में एसी भी हो सकती है और डीसी भी हो सकती है, है ना। ये दोनों बातें हम लोग अभी जान चुके हैं। तो चलिए अब यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं, देखिए किसी डीसी में, किसी डीसी में जैसे मान लीजिए ये डीसी है, ये पल्सेटिंग डीसी है, तो इस पल्सेटिंग डीसी में, इस पल्सेटिंग डीसी में जो भी एसी कंपोनेंट होता है उस एसी को हम लोग, है ना, इस डीसी में जो भी एसी उपस्थित होगी, डीसी के साथ जितना भी एसी उपस्थित होता है, यहाँ देख रहे हैं आप लोग एक एवरेज डीसी है, आईडीसी जिसको बोल सकते हैं हम, इसे थोड़ा छोटा बना देते हैं, है ना। इसमें एक डीसी भी अवेलेबल है, जिसे मैंने लाइन के द्वारा दर्शाया है, तो यहाँ पर ये डीसी भी अवेलेबल है और इस डीसी के साथ आप देख रहे हैं कि इसमें एसी कंपोनेंट भी उपस्थित है। ठीक है, तो किसी रेक्टिफायर सर्किट में जितना एसी कंपोनेंट की वैल्यू होती है या जो एसी उपस्थित होती है उस एसी को ही हम रिप्पल कहते हैं, है ना, उसे ही हम रिप्पल कहते हैं। ठीक है, और ripple factor क्या होता है कि किसी एसी का, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये एसी है, तो इस एसी के लिए मैंने आरएमएस मान वैल्यू बताई थी अपने आपको। तो यदि हम यहाँ पर किसी जो रिपल की बात करें, यदि किसी रेक्टिफायर के लिए यदि रिपल की बात करें तो रिपल, ripple factor की अब यदि बात करें, रिपल तो जो होता है वो एसी के मान को बोलते हैं। किसी डीसी सोर्स में एसी डीसी के साथ साथ जो एसी उत्पन्न होती है या उपस्थित होती है उसको हम लोग रिपल, रिपल कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर यदि ripple factor की बात करें, यदि ripple factor की हम लोग बात करें तो ripple factor क्या होता है कि इसमें जितनी एसी का कंपोनेंट है, है ना, एसी के कंपोनेंट की या एसी धारा की जितनी आरएमएस वैल्यू है उसकी बट्टा में जितना इसमें डीसी है, जितनी इसमें डीसी करंट का कंपोनेंट है, तो दोनों का जो अनुपात होता है इस अनुपात को ही हम लोग ripple factor कहते हैं। ठीक है, देखिए इस ripple factor का क्या मायना है, इस ripple factor से आप क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था जब रेक्टिफायर में पढ़ा रहा था, तो मैंने कहा था कि कुछ परिभाषाएँ होती हैं, कुछ राशियाँ होती हैं जिनका मान ज्ञात करके या दो रेक्टिफायरों में जिनकी तुलना करके आप पता कर सकते हैं कि कौन सा रेक्टिफायर अच्छा है। तो देखिए मान लीजिए उदाहरण के तौर पर मैं आपको हाफ वेव रेक्टिफायर के बारे में जानकारी देता हूँ। अभी हाफ वेव रेक्टिफायर का मैं बताता हूँ। देखिए हाफ वेव रेक्टिफायर में जैसे, जैसे यदि आर एम एस वैल्यू 121 एम्पियर यदि मान लीजिए इसमें आर एम एस वैल्यू की ए सी उत्पन्न हो रही है, है ना, 121 एम्पियर की आर एम एस उत्पन्न हो रही है, तब जा कर के वहाँ पर 100 एम्पियर की डीसी इसमें बनती है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें एसी तो ज़्यादा बन रही है, मतलब एसी तो ज़्यादा उपस्थित है डीसी की तुलना में, डीसी तो हमें कम ही प्राप्त हो रही है। तो जो हाफ वेव रेक्टिफायर है, ये हाफ वेव रेक्टिफायर उतना ठीक रेक्टिफायर नहीं होता। इसकी तुलना में यदि हम फुल वेव रेक्टिफायर की बात करें, फुल वेव रेक्टिफायर की यदि बात करें तो फुल वेव रेक्टिफायर में ये जो मान होता है ये पॉइंट फोर एट होता है। उदाहरण देखिए, मैं उदाहरण देकर आपके बताऊंगा कि जैसे मान लीजिए फोर एट एम्पियर यहाँ पर यदि डीसी एसी उत्पन्न हो रही है आरएमएस वैल्यू, तो इसकी तुलना में जो फुल वेव रेक्टिफायर है उसमें एक एम्पियर जो है वह डीसी बनेगी, यानी कि इसमें लगभग जो है दोगुना डीसी बन जाती है। देखिए इसे फिर से क्लियर करता हूँ और एक बार और फिर आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ, शायद इस बार आपको ये डाउट क्लियर हो जाए, है ना। देखिए इसमें क्या होता है, जैसे जो जो फुल वेव रेक्टिफायर है, फुल वेव रेक्टिफायर के लिए फुल वेव रेक्टिफायर में मान लीजिए, अब चलिए इसका मान थोड़ा बड़ा कर देते हैं ताकि और अच्छा आपको समझ में आए। जैसे 48 एम्पियर यदि आरएमएस वैल्यू की एसी उत्पन्न हो रही है, ये एसी उत्पन्न हो रही है, तो इसमें सेम अमाउंट में जो डीसी है वह 100 एम्पियर डीसी उत्पन्न होगी, ठीक है। तो इसका जो रिपल है वो कितना होता है, जिसका रिपल आप निकाल लीजिए, इसका रिपल होगा पॉइंट फोर एट, ठीक है। तो इस तरह से जो रिपल जो है आप लोग देख सकते हैं कि रिपल के हिसाब से हम लोग कंपेयर कर सकते हैं अलग-अलग रेक्टिफायर्स को कि किस रेक्टिफायर का जो ripple factor है वह कितना होता है, ठीक है। तो इस तरह से जब हम इसको अनुपात को डिवाइड करके निकालेंगे तो यहाँ से देखिए आपको वैल्यू पता चल गई कि जो फुल वेव रेक्टिफायर का रिपल कितना होगा। इसको यदि हम परसेंट में कैलकुलेट करें तो इसको थोड़ी हम यदि शुद्ध अनुपात में अगर बनाएं तो जो ripple factor है, जो ripple factor है ये पॉइंट फोर एट कितना हो, किसका ripple factor हो गया, ये हो गया पॉइंट फोर एट जो है यह फुल वेव रेक्टिफायर का ripple factor कहलाएगा। और जो मैंने हाफ वेव का बताया था तो हाफ वेव को जब आप अनुपात में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, वह एक, एक दशमलव इक्कीस जो है ये हाफ वेव का ripple factor होगा। तो ये चीज़ें जो है ये दोनों परिभाषाएं आप लोग ध्यान रखें और ये दोनों चीज़ें आप लोग याद रखें। ये ऑब्जेक्टिव में आ सकते हैं कि फुल वेव रेक्टिफायर का ripple factor कितना होता है और हाफ वेव रेक्टिफायर का ripple factor कितना होता है, ठीक है। तो ये दोनों बातें आप लोग याद रखेंगे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखते हैं। तो देखिए जिस तरह से मैंने आपको तीन रेक्टिफायर बताए थे तो आप लोगों को अब यहाँ पर तीनों रेक्टिफायर को एक बार देख लेना ज़रूरी है कंपेयर करके आपस में कि तीनों रेक्टिफायर जो है उसमें अगर यदि आपको कंपेयर करना हो कि तीनों रेक्टिफायर्स में से कौन सा रेक्टिफायर की क्या विशेषताएं हैं, तो यहाँ पर मैं एक सारणी आपको बना करके दे रहा हूँ, उसको आप लाइफ टाइम जो है इसे याद रखिएगा, तो आपको जो है रेक्टिफायर को बार-बार किताब में से पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए हम लोग यहाँ पर कंपैरिजन करते हैं, तीनों रेक्टिफायर की तुलना कर लेते हैं।
तीनों रेक्टिफायर की तुलना करेंगे, है ना। यहाँ पर हम लोग एक तरफ लिख देते हैं half wave rectifier, half wave ये रेक्टिफायर, ठीक है। यहाँ पर फुल वेव सेंटर टेप है, ये फुल वेव है और सेंटर टेप्ड है, ये आप लोग सारणी अच्छे से बना लेना। फुल वेव सेंटर टेप्ड है और ये वाला जो है नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है वह रहेगा हमारा ब्रिज रेक्टिफायर, ब्रिज। तो आप इसे जो है सारणी बना लीजिएगा बढ़िया तरीके से। तो यहाँ पर हम अब इसको मैं आपको बता देता हूँ कि इनमें आपको क्या-क्या तुलना किस तरह से करना है। ये एक ही सारणी में अभी तक हमने जितनी चीज़ें पढ़ी हैं वो एक ही सारणी में कवर हो जाएगी और आपको पूरा जो चैप्टर था रेक्टिफायर से संबंधित जितनी बातें हैं वो लगभग एक आपको नोट्स टाइप से प्राप्त हो जाएगी। ये नोट्स भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम देख लेते हैं, सबसे पहले हम तुलना करेंगे कि आखिर इनमें डायोड्स कितने हैं, है ना। आप सबसे पहले कंपेयर कर सकते हैं कि ये जो आपके इनमें आप डायोड्स कितने यूज़ कर रहे हैं। तो डायोड्स के आधार पर हम कंपेयर कर सकते हैं। तो डायोड्स के आधार पर देखिए आप लोग जो फुल वेव रेक्टिफायर था, जो फुल वेव रेक्टिफायर है, full wave rectifier, half wave rectifier में कितने डायोड्स हमने यूज़ किए थे, नंबर ऑफ डायोड्स यहाँ पर कितने यूज़ किए थे। हाफ वेव रेक्टिफायर में हमने एक ही डायोड यूज़ किया था, है ना। जबकि फुल वेव रेक्टिफायर में सेंटर टेप्ड में हमने दो रेक्टिफायर यूज़ किए थे और जो ब्रिज रेक्टिफायर है उसमें हमने चार डायोड्स का यूज़ किया था। तो डायोड्स के हिसाब से देखा जाए ये तो जो हाफ वेव रेक्टिफायर है, यदि डायोड्स के हिसाब से देखोगे आप तो डायोड की तुलना यदि करें तो जो हाफ वेव रेक्टिफायर है वो ज़्यादा अच्छा है। क्यों? क्योंकि केवल एक ही डायोड से आप डीसी बनाने में सक्षम हैं, जबकि फुल वेव और ब्रिज रेक्टिफायर में एक से अधिक डायोड की आवश्यकता है और जहाँ तक कि ब्रिज रेक्टिफायर में तो हमें चार डायोड तक यूज़ करने पड़ रहे हैं। तो यदि केवल डायोड की यदि बात करें, केवल डायोड को यदि आप कंपेयर कर रहे हैं तो डायोड के हिसाब से यदि देखा जाए तो हाफ वेव रेक्टिफायर ज़्यादा बेटर है, है ना। लेकिन केवल एक ही बिंदु के आधार पर किसी रेक्टिफायर को अच्छा या बुरा नहीं कहा जा सकता। तो चलिए अब हम लोग दूसरा पॉइंट देख लेते हैं, किसी अन्य आधार पर कंपेयर करते हैं कि कौन सा डायोड ज़्यादा अच्छा, कौन सा रेक्टिफायर ज़्यादा अच्छा है। तो देखिए आपको यहाँ मैं बता दूँ कि जो ट्रांसफार्मर हम लोग यूज़ कर रहे हैं, ट्रांसफार्मर के आधार पर भी हम लोग देख सकते हैं कि कौन सा रेक्टिफायर अच्छा है। देखिए जो हाफ वेव रेक्टिफायर है और जो ब्रिज रेक्टिफायर है, है ना, इन दोनों में हम लोग ट्रांसफार्मर का यूज़ किस लिए कर रहे हैं? केवल वोल्टेज को डाउन करने के लिए। इसके अलावा ट्रांसफार्मर का कोई भी यूज़ नहीं है। तो देखिए वोल्टेज को डाउन करने के लिए हाफ वेव रेक्टिफायर और ब्रिज रेक्टिफायर में हम किसी कैपेसिटर का भी यूज़ कर सकते हैं। जब ट्रांसफार्मर लेस सप्लाई बनाते हैं तो वहाँ पर हम कैपेसिटर का भी उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो इसीलिए हम यहाँ कह सकते हैं कि जो हाफ वेव रेक्टिफायर है इसमें जो हेक्समर है वह ज़रूरी नहीं होता। ठीक है, इसी तरह से जो ब्रिज रेक्टिफायर है इसमें भी जो ट्रांसफार्मर है वह आवश्यक नहीं है। इनके बिना भी आप हाफ वेव और ब्रिज रेक्टिफायर से ट्रांस बिना ट्रांसफार्मर के भी डीसी बना सकते हैं। कैपेसिटर का उपयोग करते हुए इससे वोल्टेज को हम रिड्यूस कर सकते हैं और वोल्टेज को रिड्यूस करके हम लोग डीसी बना सकते हैं। लेकिन सेंटर टेप की बात करें तो सेंटर टेप में ट्रांसफार्मर में जो सेंटर टेप रेक्टिफायर है इसमें सेंटर टेप ट्रांसफार्मर में सेंटर टेप जो रेक्टिफायर होता है फुल वेव रेक्टिफायर, इसमें आपको ट्रांसफार्मर की ज़रूरत होती है। ठीक है, अब ये पॉइंट जिन बच्चों को क्लियर यदि नहीं हुआ हो तो जो full wave centre tap transform rectifier मैंने पढ़ाया है तो वहाँ पर इसको अच्छे से चर्चा की है कि हमें सेंटर टेप ट्रांसफार्म जो रेक्टिफायर होता है उसमें ट्रांसफार्मर की आवश्यकता क्या है। ठीक है, ये एक उसका डिसएडवांटेज भी है, है ना। जो फुल वेव रेक्टिफायर है इसका एक डिसएडवांटेज भी है कि इसमें बिना ट्रांसफार्मर के आपका काम नहीं चल सकता। तो यह वाला पॉइंट आप लोग ध्यान से याद रखें। अब अगला बिंदु ले लेते हैं हम, कंपैरिजन का जो अगला बिंदु है वह देख लेते हैं क्या है। ठीक है, तो अगला जो बिंदु है आप इफ़िशियंसी के आधार पर भी इन्हें कंपेयर कर सकते हैं कि तीनों रेक्टिफायर में अधिकतम इफ़िशियंसी किसकी है। इफ़िशियंसी मतलब कि जितना आउटपुट आप दे रहे हैं, जितना इनपुट में आप जितनी क्षमता या पावर दे रहे हैं उसकी तुलना में आउटपुट में कितना पावर मिल रहा है, इसे हम कंपेयर कर सकते हैं। तो जब हम हाफ वेव रेक्टिफायर की यदि बात करते हैं तो हाफ वेव रेक्टिफायर में जो इफ़िशियंसी होती है वह फोर्टी पॉइंट सिक्स परसेंट ही होती है, यानी कि इसमें यदि आप सौ वाट लगाओगे तो आउटपुट में केवल चालीस दशमलव छः वाट ही मिलेंगे। ठीक है, वहीं फुल वेव रेक्टिफायर की यदि हम बात करें तो चाहे ब्रिज रेक्टिफायर हो चाहे Centre tap full wave rectifier हो, दोनों की इफ़िशियंसी 81.2% ही होती है। ठीक है, तो इफ़िशियंसी वाइज यदि देखा जाए तो सेंटर टेप चाहे ब्रिज रेक्टिफायर दोनों सेम होते हैं, दोनों की इफ़िशियंसी सेम होती है, लेकिन वहीं हाफ वेव रेक्टिफायर जो है वह उसकी इफ़िशियंसी इन दोनों से हाफ होती है, काफ़ी कम होती है, यानी आधा पावर जो है वह डायरेक्ट वेस्ट हो जाता है। ठीक है, तो पावर के हिसाब से देखा जाए जो कि मेन कॉन्सर्न होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो हाफ वेव रेक्टिफायर जो है वह सबसे बेकार रेक्टिफायर है। चलिए अब चौथा पॉइंट हम लोग देख लेते हैं और किस आधार पर हम इसे कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पहले मैं लिख दूँ यहाँ पर दक्षता, अधिकतम दक्षता या इफिशियंसी, है ना। इसके बाद जो अगला पॉइंट है हमारा तुलना करने का, जो अगला पॉइंट है वह है ripple factor. Ripple factor, ठीक है। तो देखिए जो हाफ वेव रेक्टिफायर है इसका ripple factor 1.21 होता है। अब चूंकि ये गुणांक है, ये गुणांक होता है ripple factor यानी गुणांक, और जो गुणांक होते हैं उसमें कभी भी कोई इकाई नहीं होती। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखें जो हाफ वेव रेक्टिफायर है उसका ripple factor 1.21 होता है, वहीं जो फुल वेव रेक्टिफायर हैं इसका दोनों का, चाहे ब्रिज हो चाहे सेंटर टेप हो, दोनों का जो ripple factor है वो 0.48 होता है। और ripple factor के बारे में मैं जैसे अभी आपको मैंने अभी आपको पहले बताया इसी ही lecture में कि ripple factor जिसका ज़्यादा होगा, जिस जिस रेक्टिफायर का ripple factor ज़्यादा होगा वह जो है पुअर रेक्टिफायर कहलाएगा। तो इस हिसाब से देखा जाए तो इफ़िशियंसी की बात करें तो इफ़िशियंसी इन दोनों रेक्टिफायर में, फुल वेव ब्रिज सेंटर में और ब्रिज में, दोनों में इफ़िशियंसी अच्छी मिलती है। साथ ही साथ दोनों में हमें ripple factor भी ठीक ठाक मिलता है, अच्छा मिलता है। ठीक है, अब आउटपुट फ्रिक्वेंसी की बात कर लेते हैं। यदि आउटपुट फ्रिक्वेंसी की हम लोग बात करें तो आउटपुट फ्रिक्वेंसी के हिसाब से कौन सा रेक्टिफायर ज़्यादा अच्छा है, तो आउटपुट की फ्रिक्वेंसी देखें। आपको फ्रिक्वेंसी के बारे में भी मैंने बताया था आपको, फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी जो है, जो हाफ वेव रेक्टिफायर है इसकी फ्रिक्वेंसी जो इनपुट फ्रिक्वेंसी होती है, जो सोर्स की फ्रिक्वेंसी होती है उसी के समान होती है, है ना। उदाहरण के तौर पर यदि हम घरेलू सप्लाई जो 50 हर्ट्ज़ है, यदि 50 हर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी लगाएंगे तो हाफ वेव रेक्टिफायर में जो पल्सेटिंग डीसी बनेगी उसकी फ्रिक्वेंसी भी 50 हर्ट्ज़ ही होगी, सोर्स के समान ही होगी, इनपुट के समान ही होगी। तो इसीलिए यहाँ हम लिख देते हैं फ्रिक्वेंसी इनपुट, एफ इनपुट, है ना। इसी तरह से जो full wave centre tapped transformer होते हैं और जो ब्रिज रेक्टिफायर होते हैं, इन दोनों में जो फ्रिक्वेंसी है वह जो इनपुट फ्रिक्वेंसी है या सोर्स की जो फ्रिक्वेंसी है उसकी तुलना में इसकी फ्रिक्वेंसी दोगुनी हो जाती है। ठीक है, इसकी फ्रिक्वेंसी दोगुनी हो जाती है। तो देखिए ये दोगुनी जब फ्रिक्वेंसी दोगुनी जब हो रही है तो यह भी एक हमारे लिए डिज़ायरेबल फीचर है। डिज़ायरेबल फीचर क्यों है? क्योंकि देखिए जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी ना उतनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी को आप कैपेसिटर से अच्छी तरह से फ़िल्टर कर सकते हैं। ठीक है, उतनी आसानी से आप डीसी और एसी में अंतर कर सकते हैं, है ना। उतनी ही आसानी से ये रेक्टिफायर जो है ये डीसी और एसी को पहचानेगा जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर हम ये समझ सकते हैं कि जो हाफ वेव ब्रिज रेक्टिफायर और half wave centre tapped rectifier है वह दोनों ही जो है वह फुल वेव जो हाफ वेव रेक्टिफायर है उसकी तुलना में ज़्यादा बेटर हैं। ठीक है, तो ये वाली पॉइंट आप लोग याद रखें। चलिए अब इसे कंपैरिजन का एक और पॉइंट ले लेते हैं, एक अन्य पॉइंट ले लेते हैं हम लोग कंपैरिजन के लिए। P I V, peak inverse voltage. ठीक है, पी आई वी के बारे में भी मैंने बताया था आपको। पीक इनवर्स वोल्टेज कोई डायोड के अक्रॉस जितना नेगेटिव वोल्टेज वह सहन कर सकता है उसे हम पी आई वी बोलते हैं। तो पी आई वी देखिए क्या होता है कि हाफ वेव रेक्टिफायर में जो डायोड आप यूज़ कर रहे हैं उसका पी आई वी मान लीजिए जो सोर्स वोल्टेज है, तो सोर्स वोल्टेज मान लीजिए वी एम है अधिकतम मान सोर्स का, तो यहाँ पर आपको पी आई वी का मान केवल वी एम ही लगाना पड़ेगा। इससे ज़्यादा वी एम मतलब जितना सोर्स का जो अधिकतम मान है उतने अधिकतम मान का अगर आप पी आई वी वैल्यू वाला डायोड यूज़ करेंगे तो वह अच्छी तरह से काम करेगा। लेकिन full wave rectifier centre tapped rectifier की यदि बात की जाए तो इसमें जो पी आई वी है वो दोगुना हो जाता है। यहाँ पर आपको दोगुना ज़्यादा मान वाला डायोड यूज़ करना पड़ता है। ठीक है, डायोड देखिए मैं बता दूं आपको, बीच में प्रश्न भी उठा था, तो यहाँ पर बीच में प्रश्न पूछा था कि जो डायोड है कौन सा यूज़ किया जाता है रेक्टिफायर में। तो मैं यहाँ पर बता दूं कि देखिए कोई स्पेशल डायोड जो है इसमें यूज़ नहीं किए जाते। डायोड का मैंने फर्स्ट lecture में ही जब डाटा शीट बताई थी तो मैंने आपको बोला था कि एक इन चार हज़ार सात डायोड जो होता है ये नंबर का डायोड हम लोग रेक्टिफिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। सबसे बेसिक डायोड जो है इसका शायद मैंने इमेज भी दिखाया है, तो ये जो सबसे बेसिक डायोड है इसका मैंने आपको बताया कि ये डायोड जो है रेक्टिफायर में यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो ये बात आप लोग ध्यान रखें। चलिए अब इसे हम थोड़ा क्लियर कर लेते हैं।
हाँ, और देखिए जो ब्रिज रेक्टिफायर है, ब्रिज रेक्टिफायर में भी जो पीआईवी है वह केवल वीएम या अधिकतम जो सप्लाई नेगेटिव वोल्टेज जाता है उसके बराबर ही होना चाहिए, तो आपका जो ब्रिज रेक्टिफायर है वह अच्छी तरह से काम कर सकता है। अब सेंटर ट्यूब्ड में जो वीएम का मान है वो टू वीएम क्यों हो जाता है, तो यह भी आपको lecture में बताया गया है, जो पिछले lecture हो चुके हैं। अब जिन बच्चों ने रेगुलर class अटेंड की है तो वो इसके बारे में जानते हैं, और अगर आपको नहीं समझ में आया था तो आप उसे रिकेप करके देख सकते हैं, तो ये कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ देखिए मैंने एक सारणी बना दी है। इस सारणी में आप विभिन्न जो रेक्टिफायर्स हैं उनकी विभिन्न विशेषताएं, जैसे डायोड कितने लगते हैं, ट्रांसफार्मर आवश्यक है कि नहीं है, उनकी अधिकतम दक्षता कितनी है, ripple factor कितना है, तो ये सारा जो है मैंने यहाँ पर आपको एक डायग्राम बना करके, तो एक टेबल बना करके बता दी है। तो इसे आप स्क्रीनशॉट ले करके और सेव करके रख सकते हैं, भविष्य में भी जब भी आपको आवश्यकता पड़े तो आप इसको देख लेंगे, तो आपको एक बार में क्विक रिवीजन हो जाएगा और इससे बहुत सारे आपके ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आप लोग सेव कर लीजिएगा। तो जितने बच्चे अभी जाग रहे हैं वो सभी से सेव कर लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखते हैं, नेक्स्ट परिभाषा ले लेते हैं। अब यहाँ हमारे देखिए आ जाता है फिल्टर, है ना। अब जो है, अब हम फिल्टर के बारे में पढ़ते हैं कि आखिर फिल्टर क्या होता है। क्यों? क्योंकि देखिए हमने अभी तक क्या किया है, अभी तक की कहानी आप लोग समझ लीजिए कि सबसे पहले हमने जो एसी था, ऐसा प्योर प्योर साइन वेव था। अब इस साइन वेव को हमने क्या किया, सबसे पहले इसे पल्सेटिंग में बदला, है ना। अब ये पल्सेटिंग में हम लोग बदल चुके हैं इसे। अब पल्सेटिंग में बदल करके हमें अब क्या करना है, इसे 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 रेक्टिफाई करना है, यानी कि कोशिश करना है कि ये इस तरह की डीसी बन जाए, क्योंकि ये जो बीच वाली डीसी है ये आपकी पल्सेटिंग डीसी कहलाती है, ये कहलाती है पल्सेटिंग डीसी। तो इस पल्सेटिंग डीसी को इसे हमें प्योर डीसी में कन्वर्ट करना है। तो अब देखिए हमें प्योर डीसी में यदि कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसे यहाँ पर इसे फ़िल्टर करना पड़ेगा, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि किसी भी पल्सेटिंग डीसी में पल्सेटिंग डीसी में डीसी कंपोनेंट के साथ एसी कंपोनेंट भी उपस्थित होता है। ठीक है, तो अब यहाँ हमारे पास फ़िल्टर लगाना पड़ेगा। कोई फ़िल्टर, जैसे फ़िल्टर का काम क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप घर में यदि कोई फ़िल्टर यूज़ करते हैं, कोई छन्नी वगैरह यूज़ करते हैं, तो आप क्या करते हैं, इसे छनाने के लिए जैसे मान लीजिए आपको पानी में कुछ पत्थर वगैरह के कण मिले हुए हैं मान लीजिए, तो आप क्या करते हैं, इसमें यहाँ से पानी डाल देते हैं वो मिक्स वाला, तो ये जो पत्थर हैं ये ऊपर बैठ जाएँगे, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है, छन्ना लगा होता है, तो पत्थर ऊपर इकट्ठे हो जाएँगे और पानी नीचे बह जाएगा, तो पत्थर जो है आपके पास ऊपर बच जाएँगे। तो ये एक इस तरह का फ़िल्टर होता है। तो इसी तरह से हम लोग जब डी जो इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स में हम लोग एक कैपेसिटर का यूज़ करते हैं। इस कैपेसिटर में यहाँ ऊपर यदि मान लीजिए यहाँ एसी और डीसी यदि दोनों आ रही हैं, तो ये जो जो कैपेसिटर होता है, ये कैपेसिटर एक इस तरह का सर्किट होता है। कैपेसिटर में ये गुण होता है कि वह क्या करेगा कि ये ऊपर वाले सिरे पर तो ऊपर वाले सिरे पर यहाँ ऊपर केवल डीसी को बचने देगा, डीसी को ऊपर बचने देगा, और जो एसी है वह एसी हमें ये नीचे पास कर देगा। इस एसी को, ये एसी जो है इसमें से गुजरते हुए नीचे चली जाएगी, और इस तरह से ये जो वेव थी, ये ऊपर जो वेव दिख रही थी आपको डबल डबल, इसमें से डीसी और एसी दोनों अलग हो जाएगी, ठीक है। और ये जो एसी है इसको यहाँ हम ग्राउंड कर देते हैं, ज़मीन में अंदर ग्राउंड कर देते हैं, या बैटरी जो, जो आपका ट्रांसफार्मर लगा हो उसे वापस रिवर्स दे देते हैं। तो इस तरह से एसी वापस लौट जाती है और आउटपुट में हमें डीसी मिल जाती है। तो ये आखिर कैपेसिटर इस तरह से कैसे कर पाता है। इसके अलावा देखिए हम यहाँ पर एक चीज़ और देखते हैं, चलिए अभी कैपेसिटर की ही बात करते हैं। तो आखिर ये कैपेसिटर ऐसा किस तरह से कर पा रहा है कि एसी को इसने यहीं पर ब्लॉक कर दिया, डीसी को, और एसी को इसने यहाँ पास कर दिया। तो ऐसा किस तरह ये संभव हो पाया, इसके लिए आपको थोड़ा एक मैथमेटिकल वैल्यू यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। फिर से मैंने वैसे इसको एक बार lecture में आपको थोड़ा सा हिंट दे चुका था, लेकिन फिर से मैं आपको दोबारा से समझा देता हूँ, कुछ बच्चों को शायद वहाँ पर समझ में नहीं आया होगा। तो देखिए जो हमने यदि मान लीजिए, जैसे कि हमने बताया था आपको कि यदि कोई कैपेसिटर है, जैसे यदि मान लीजिए ये कैपेसिटर है, तो इस कैपेसिटर में, यहाँ कैपेसिटर में जो रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, इस कैपेसिटेंस में दो प्रकार के रेजिस्टेंस होते हैं, ठीक है। एक रेजिस्टेंस होता है डीसी के लिए, है ना, और डीसी के लिए रेजिस्टेंस होता है क्योंकि देखिए ये जो कैपेसिटर आपको दिख रहा है ना, इस कैपेसिटर में बीच में कुछ भी नहीं है, ना कोई तार होता है, कभी-कभी तो केवल एयर होती है, कोई कनेक्शन नहीं होता। तो इसका रेजिस्टेंस डीसी के लिए कितना होगा, इसका रेजिस्टेंस डीसी के लिए बहुत ज़्यादा होगा, इन्फिनिटी होगा वो तो, है ना, क्योंकि कुछ है ही नहीं। रेजिस्टेंस मतलब क्या होता है, करंट फ्लो में कितना अवरोध होगा, कितनी बाधा होगी, इसमें तो बहुत ज़्यादा इन्फिनिटी बाधा होगी, क्योंकि यहाँ तो डीसी में यहाँ पे तो कोई इसमें कैपेसिटर में बीच में कोई कनेक्शन है ही नहीं, तो इन्फिनिटी होगी इसकी प्रतिबाधा, है ना। लेकिन ये देखिए क्या होता है, जब हम एसी लगाते हैं, जब कैपेसिटर में यदि यहाँ पर हम इसके बीच में एसी लगाते हैं, कोई एसी सोर्स यदि लगा देते हैं, तो इस एसी सोर्स के कारण ये जो कैपेसिटर है इसके बीच में कोई कनेक्शन ना होने के बावजूद भी इस सर्किट में से एक करंट फ्लो हो जाती है, ठीक है। अब वो करंट क्यों फ्लो होती है, ये जो है वो कैपेसिटिव सर्किट के बारे में जब हम लोग पढ़ते हैं तो कैपेसिटिव सर्किट के बारे में हमें ये पूरा डिटेल में जानने को मिलता है कि किस तरह से एसी इस कैपेसिटर में से पास हो जाती है, ठीक है। लेकिन यदि मैथमेटिकली आपको याद रखना है तो मैथमेटिकली आप लोग याद रख सकते हैं कि इस कैपेसिटर का जो एसी रेजिस्टेंस होता है, इसका एसी रेजिस्टेंस जो होता है जिसे हम एक्स सी बोलते हैं या इसे हम प्रतिघात बोलते हैं, इसका जो मान होता है प्रतिघात बोलते हैं इसको, इस प्रतिघात का मान या कैपेसिटर के इस एसी प्रतिरोध का मान अगर आपको निकालना है तो आप एक को टू पाई और जितना सर्किट की फ्रिक्वेंसी है, जितनी ज़्यादा इसकी फ्रिक्वेंसी रहेगी उतना कम जो है वह एक्सी रहेगा। तो यहाँ पर फ्रिक्वेंसी से भाग लगा दीजिए। साथ ही साथ कैपेसिटर का जितना ज़्यादा मान रहेगा उतना ही कम जो है ये डीसी ये एसी रेजिस्टेंस रहेगा। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि ये फार्मूले के हिसाब से हम देख सकते हैं कि जो, जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर का एसी के लिए कैपेसिटर जो है एसी में कुछ निश्चित उसका रेजिस्टेंस होता है, जबकि डीसी में तो उसका इन्फिनिटी रेजिस्टेंस होता है। अब कैसे ये कैसे निकाल सकते हैं आप लोग, यहाँ मान लीजिए डीसी के लिए हम जानते हैं कि डीसी की फ्रिक्वेंसी कितना होती है, जीरो। तो आप यहाँ से देखें one upon two pi F C में यदि यहाँ जीरो रख देंगे नीचे तो उसमें किसी भी संख्या का गुणा करेंगे तो कितना मिलेगा, इन्फिनिटी। तो इसीलिए जो डीसी के लिए मान होता है इसके प्रतिघात का वह कितना होता है, इन्फिनिटी। तो इसीलिए अब चूंकि यहाँ पे इन्फिनिटी प्रतिघात है तो जो कुछ भी डीसी रहेगी वो यहाँ आकर के ब्लॉक हो जाएगी, दूसरे सिरे पर यहाँ बी वाले टर्मिनल पर नहीं पहुँच पाएगी, ठीक है। और एसी के लिए इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो सिंपली आप यहाँ पर जो भी मान है वो निकाल दीजिए। जैसे उदाहरण के तौर पर आप लोग एक कैलकुलेट करके देंगे मुझे, ये कल का होमवर्क रहेगा। आप, आप मान के मानिएगा कि जो फ्रिक्वेंसी है हमारे घर में जो फ्रिक्वेंसी आती है वह 50 हर्ट्स है, है ना। ये एफ का मान मैंने बता दिया 50 हर्ट्स है। और कैपेसिटेंस मान लीजिए हम इसमें एक हज़ार माइक्रो फेराडे का कैपेसिटर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, एक हज़ार माइक्रो फेराडे का कैपेसिटर यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो आपको इसका एक्सी ज्ञात करके मुझे बताना है, ठीक है। और जो माइक्रो फेराडे है तो आप माइक्रो फेराडे को उसको ten to the power minus six करके और फिर सोल्व कीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका कल का होमवर्क है, इसको आप सोल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो एसी होती है, एसी के लिए इसका प्रतिघात कम होता है, एसी का इसका रेजिस्टेंस कम होता है, और जबकि डीसी का इसका जो प्रतिरोध है वह मैंने बताया कि अनंत होता है। इसीलिए ये जो एसी होती है, एसी को तो ये दूसरे टर्मिनल पे जाने देता है, जबकि डीसी को ऊपर ही ब्लॉक कर लेता है। तो अब अगर, अब अगर हमारे लोड में, अब यदि हमें मान लीजिए कोई लोड यूज़ कर रहे हैं, तो यदि अब जैसे मान लीजिए उदाहरण के तौर पर यदि मान लीजिए यहाँ हम ये कैपेसिटर लगा देते हैं, ये एक डायोड लगा हुआ है, है ना। तो अब देखिए ऊपर यहाँ पर हमें डीसी अवेलेबल है, तो आप क्या कीजिए यहाँ से सीधे एक लोड जोड़ दीजिए, है ना। तो ये लोड क्या करेगा, इस लोड को यहाँ से केवल डीसी मिल जाएगी डायरेक्ट, और जो एसी होगी एसी ये वापस सर्किट में पास हो जाएगी। कैपेसिटर एसी को पास यहाँ आगे बढ़ने ही नहीं देगा, वो तो यहीं से एसी जो है यहीं से रिटर्न हो जाएगी वापस, है ना, जबकि डीसी जो है वो लोड में पहुँच जाएगी। तो इस तरह से हमने देखा कि जो कैपेसिटर होते हैं, यहाँ पर कैपेसिटर का इस्तेमाल या संधारित्र का इस्तेमाल हम एक फिल्टर की तरह कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए चलिए हम अब एक और जो फिल्टर होता है, एक और फिल्टर एलिमेंट होता है, उसके बारे में आपको बता देते हैं। देखिए एक अन्य प्रकार का जो फिल्टर होता है, जो इंडक्टर होता है, जैसे इंडक्टर के बारे में ये इंडक्टर बता बना देता हूँ मैं आपको। तो ये जो इंडक्टर होता है, यह इंडक्टर भी इसमें डीसी रेजिस्टेंस या डीसी प्रतिरोध और एसी का प्रतिरोध अलग-अलग होता है। जैसे कैपेसिटर का होता है उसी तरह से इसमें एसी और डीसी दोनों का प्रतिरोध अलग होता है। जबकि जो हम रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ते हैं, जो प्रतिरोध आप लोग पढ़ते हैं, तो इसका डीसी और एसी का प्रतिरोध का मान दोनों स्थिर होता है। लेकिन इंडक्टर और कैपेसिटर में इसका जो जितनी रुकावट ये डालता है, वो रुकावट का मान यदि डीसी लगाएंगे तो अलग होगा और एसी लगाएंगे तो अलग होगा, ठीक है। तो इसी को हम डीसी और एसी प्रतिरोध कहते हैं। डीसी प्रतिरोध को आपको पता है सभी रेजिस्टेंस में हम आर से दर्शाते हैं, और एसी प्रतिरोध को हम इस इंडक्टर के लिए एक्स एल से दर्शाएंगे। इसे प्रतिबाधा भी कहा जाता है।
ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब मैं बता देता हूँ कि डीसी के लिए ये जो इंडक्टर होता है, अब देखिए एक्सएल का मान होता है, एक्सएल का जो फार्मूला होता है वह होता है टू पाई एफ एल, ठीक है। तो ये डीसी के लिए होता है और ये जो है एसी के लिए होता है इसका फार्मूला। तो देखिए अब इसमें हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि डीसी की जो फ्रिक्वेंसी है, है ना, डीसी की फ्रिक्वेंसी कितनी होती है, जीरो। तो यहाँ पर देखिए जो इंडक्टर है, इंडक्टर का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, अब इस पूरी राशि में दो गुणित पाई गुणित जीरो गुणित जो भी इंडक्टर का वैल्यू है एल, है ना, यहाँ पर जीरो के लिए मैं एक अलग संख्या दर्शा देता हूँ, जैसे ये जीरो, तो इसके लिए एक्सएल का मान कितना हो जाएगा, जीरो, है ना। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो इंडक्टर होता है, इंडक्टर डीसी को पास कर देगा, ये पूरी की पूरी डीसी जो है ये आपको आउटपुट में मिल जाएगी यहाँ पर इस तरह से। लेकिन अब देखिए इंडक्टर का जो इंडक्टर का जो प्रतिबाधा होती है, अब इसमें आप 50 का मान रख के देखिएगा, इसमें 50 का मान रखेंगे और कोई भी इंडक्टर की वैल्यू ले लीजिए, मान लो 10 हेनरी या कुछ भी, तो आप देखेंगे कि जो एक्सेल है इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस आपको ज़रूर मिलेगा, कुछ ना कुछ प्रतिरोध का मान यहाँ पर आपको ज़रूर मिलेगा, है ना। तो आप कंपेयर कर सकते हैं कि जो इंडक्टर है वह मान लीजिए यहाँ 50 ओम आया, है ना, इसका प्रतिरोध 50 ओम आया, कैलकुलेशन आप करके देख लीजिएगा। तो देखिए डीसी के लिए इसका प्रतिरोध कितना है, इंडक्टर का जीरो, और एसी के लिए इसका प्रतिरोध कितना है, 50 ओम। तो इस तरह से हमने देखा कि ये क्या करेगा, एसी को यहीं ब्लॉक कर देगा, है ना। हम इस तरह से डिज़ाइन करेंगे इसको, इसका रेजिस्टेंस इस तरह से कैलकुलेट करेंगे कि ये जो एसी है इसको इंडक्टर अपने ए टर्मिनल पर ही ब्लॉक कर देगा और जो डीसी थी वह आपको बी टर्मिनल पर मिल जाएगी, है ना। तो अब देखिए इस तरह का जो आपका फ़िल्टर बनेगा, इस फ़िल्टर को आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं वह आपको हम बता देते हैं। देखिए आप क्या कर सकते हैं कि जो भी आप यहाँ पर जैसे रेक्टिफायर हमने यूज़ किया, इस रेक्टिफायर के आगे यहाँ पर आप इंडक्टर लगा दीजिए और इस इंडक्टर के आगे यहाँ पर एसी पूरा ब्लॉक हो जाएगी, ये एसी पूरी ब्लॉक हो जाएगी और यहाँ पर हम एक जो आउटपुट में इसके हमें यहाँ पर केवल डीसी मिलेगी और इस डीसी को आप लोग इस लोड से लगा दीजिए, यहाँ पर इसे अर्थ कर दीजिए, तो इस तरह से ये सर्किट पूरा हो जाएगा। अब ये जो एसी है, इस एसी को यदि मान लीजिए आपको बाईपास करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर हम एक कैपेसिटर भी लगा सकते हैं, ठीक है। और जैसे मान लीजिए यदि मैंने जैसे आपको बताया था कि इसका कुछ फाइनाइट रेजिस्टेंस होता है, यानी पूरी एसी को तो ये ब्लॉक करेगा नहीं। यदि मान लीजिए यहाँ अभी भी कोई एसी अगर आ भी रही है, अभी भी थोड़ा बहुत एसी का मान यदि मिल गया है, तो एक कैपेसिटर आप यहाँ भी लगा सकते हैं, है ना। तो इस तरह देखिए जो ये आपको सर्किट दिख रहा होगा, ये आपको एक पाई के समान दिख रहा होगा, है ना। पाई में जिस तरह से यहाँ कैपेसिटर है, यहाँ इंडक्टर है, तो ये पूरी आकृति जो है ये एक पाई के समान दिख रही है। पाई जो वैल्यू होती है ना, इस पाई के समान दिख रही है। तो इसी तरह ये जो फिल्टर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, पाई फिल्टर भी बोलते हैं, जो मैंने आपको बना करके बताया, ठीक है। तो ये जो पाई फिल्टर, एल फिल्टर है ना, इस तरह के जो सर्किट हैं ये हम आपको अब कल बना करके बताएंगे और उनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है। इसके अलावा जो बैंड पास फिल्टर होते हैं, है ना, इसके अलावा जो बैंड स्टॉप फिल्टर होते हैं या हाई पास फिल्टर होते हैं और लो पास फिल्टर होते हैं, ये सारे क्या होते हैं इनके बारे में हम नेक्स्ट lecture में जानेंगे, ठीक है। तो और चलिए, तो फिर आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. कल नाइन पी एम पर दोबारा से मुलाकात होगी। Thanks for watching.